हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि हम पढ़ रहे भक्तिकाल और भक्तिकाल में पढ़ रहे संत काव्य, ठीक है। और संत काव्य आज हमारा ख़त्म हो जाएगा, ये है हमारा लास्ट वीडियो, ठीक है दोस्तों। इसके बाद मैं कल जो वीडियो लेके आऊँगी संत काव्य का, उसमें जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है वो सभी लेके आऊँगी, ठीक है। देखती हूँ, मैं ट्राई करती हूँ कितने क्वेश्चन बनते हैं, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ या फिर पाँच सौ। देखती हूँ कितने मेरे से बन पाते हैं उतने बनाऊँगी, ज़्यादा से ज़्यादा बनाने का प्रयास करूँगी। और पिछली एग्जाम में जो आए हुए उनको भी शामिल करूँगी इसमें, तो आप कल वाला वीडियो ज़रूर देखना। और संडे को आपको पता है ना, इस बार सुमित्रा नंदन पंत जी का वीडियो आएगा, तो छायावाद के जो चार आधार स्तंभ है वो ख़त्म हो जाएंगे हमारे। उसके बाद आप जो कहोगे मैं वो वीडियो बनाऊंगी, ठीक है दोस्तों। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए ये कौन से संत है, भीखा साहब, ठीक है दोस्तों, भीखा साहब है। सत्रह सौ तेरह ईस्वी में इनका जन्म माना जाता है आजमगढ़ में खानपुर बोहना नामक स्थान पे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे इनका जन्म माना जाता है। इनके गुरु है गुलाब साहब। ये महत्वपूर्ण नहीं है दोस्तों, इनके गुरु का नाम फिर भी महत्वपूर्ण है, लेकिन इनका जन्म कैसे और कहाँ हुआ ये इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। ये जाति से ब्राह्मण थे। इनका वास्तविक नाम है वो भीखानंद था दोस्तों, इनका वास्तविक नाम है वो भीखानंद था, ठीक है। इनकी कविता में पाप पुण्य की गहरी व्यंजना की गई है। इनकी जो कविताएं है, जो इन्होंने लिखा है, उसमें पाप और पुण्य की गहरी व्यंजना की गई है, मतलब इन्होंने पाप और पुण्य के ऊपर लिखा है, ठीक है। आलिफनामा और ककहरा में उपदेशात्मक की प्रवृत्ति मिलती है। इनकी रचना है आलिफनामा और ककहरा, इसमें उपदेशात्मक प्रवृत्ति मिलती है। और राम जहाज नामक इनका बड़ा ग्रंथ है, ठीक है दोस्तों। इनके विचारों को दर्शन का आधारभूत ग्रंथ कहा जा सकता है। इनके जो विचार है उनको दर्शन का आधारभूत ग्रंथ कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। इतनी बात आपको समझ में आ गई। देखिए गरीबदास है, ये सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में रोहतक में जन्मे हैं, ठीक है दोस्तों। ये गृहस्थ बनकर अपने सिद्धांतों का प्रसार करते रहे और गरीबदासी पंथ से बहुत से अनुयायी पंजाब में रहते हैं दोस्तों। इन्होंने गरीबदासी पंथ का जो प्रवर्तन किया है उसके बहुत सारे अनुयायी ऐसे हैं जो पंजाब में रहते हैं, ठीक है। तो देखिए रोहतक के छुडानी में फागुन माह, जो फागुन माह है हमारा हिंदी का फागुन मास, इसमें गरीबदासी पंथ का मेला लगता है, ठीक है दोस्तों, रोहतक में। और रोहतक कहाँ है? हरियाणा में है। रोहतक के छुडानी में फागुन मास में, आपको ये याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। गरीबदास ने साखी, सवैया, झूलना, रमेनी, अरिल, रेखता आदि की रचना की है। इन्होंने दादू पंथ की जो विचारधारा थी ना उसको आगे बढ़ाया, ठीक है दोस्तों। आपको ये बात मालूम हो गई है गरीबदास के बारे में। स्वामी नारायण सिंह, अब हमें पढ़ना है स्वामी नारायण सिंह के बारे में, इनके कौन से महत्वपूर्ण तथ्य हैं यहाँ पे। तो देखिए ये तथ्य यहाँ पे ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों कि ये मुगल बादशाह मोहम्मद शाह के गुरु थे, ठीक है, आपको ये याद रखना है। और स्वामी नारायण सिंह ने शिव नारायण जी मत की स्थापना की, ठीक है दोस्तों। ये मैं हर किसी के पीछे जी लगा देती हूँ, तो ऐसा नहीं है, शिव नारायण मत की स्थापना की इन्होंने, ठीक है। और जाति बंधन का विरोध किया इन्होंने, जाति पाति को नहीं माना है स्वामी नारायण सिंह ने, ठीक है दोस्तों। यही इनके बारे में तथ्य मिलते हैं जो कि महत्वपूर्ण है।
रामचरण देख लेते हैं, रामचरण के बारे में कौन सा तथ्य है जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। यहाँ पे सोलह सौ इकसठ ईस्वी में जयपुर में इनका जन्म हुआ। ये पहले रामोपासक थे दोस्तों, ये पहले राम भगवान की उपासना करते थे, लेकिन बाद में मूर्ति पूजा के विरोधी बन गए, ठीक है दोस्तों। और देखिए दोस्तों ये रामचरण है, ये राम स्नेही मत के संस्थापक थे, ठीक है। और मैं आपके लिए जो क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो लाऊंगी ना, उसमें क्वेश्चन आंसर सॉल्व करवाने से पहले किसने कौन से मत का मतलब कि स्थापना की है, किसने किसका प्रवर्तन किया है, वो सारी चीज़ मैं आपको एक सारणी के रूप में लाऊंगी ताकि आपको पहले पता चल जाए, ताकि आप बाद में अच्छे से क्वेश्चन कर सको, ठीक है दोस्तों। देखिए तुलसी साहब के बारे में जान लेते हैं। सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में अलीगढ़ में जन्मे हैं ये। इन्होंने साहब पंथ की स्थापना की है, ठीक है दोस्तों। इन इनको है ना तुलसीदास का अवतार माना जाता है। ये तुलसी साहब है, इनको तुलसीदास का अवतार माना जाता है। इनके चर्चित ग्रंथों में घट रामायण, रत्न सागर, शब्दावली ये प्रसिद्ध है, ठीक है। इनका पंथ है वो आबा पंथ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। इनका जो तुलसी साहब का जो पंथ है इसको आबा पंथ के नाम से भी जानते हैं। हरिदास के बारे में देख लेते हैं कौन से तथ्य है। इनका जन्म है सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी में हुआ, ठीक है, इसके आसपास ही हुआ है। ये नारायणी पंथ के प्रवर्तक है, ठीक है दोस्तों, ये नारायणी पंथ के प्रवर्तक है। देखिए यहाँ पे यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये कौन से पंथ के प्रवर्तक है, ठीक है। तो नारायणी पंथ के प्रवर्तक है ये। और इस पंथ को ईश्वर का, इस पंथ में जब ईश्वर का नाम लेते हैं तो नारायण लेते हैं, ठीक है दोस्तों, ईश्वर का नाम नारायण लेते हैं। धरणीदास के बारे में पढ़ लेते हैं, क्या है इनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। देखिए धरणीदास है, इनका जन्म हुआ है सोलह सौ सोलह ईस्वी में और बिहार के प्रसिद्ध संत रहे हैं, ठीक है दोस्तों, बिहार के हैं ये धरणीदास जी। और प्रेम प्रेम प्रगास है ये इनका चर्चित ग्रंथ है, ठीक है दोस्तों, प्रेम प्रगास। शेख फरीद के बारे में देख लीजिए, ये बलबन के दामाद है, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बलबन का नाम आप सबने पढ़ा होगा हिस्ट्री में, तो ये बलबन के दामाद है शेख फरीद। ये गंज ए शंकर नाम से प्रसिद्ध रहे। किस नाम से दोस्तों? गंज ए शंकर नाम से ये प्रसिद्ध रहे। इन्हें फरीद सानी भी कहा जाता है, इनको फरीद सानी भी कहा जाता है। तो देखिए कितने सारे नाम इनके हैं, तो आप पढ़ लीजिए अच्छे से, यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस हो जाते हैं। गुरु ग्रंथ साहब में इनके शेख फरीद के पद मिलते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट तथ्य है, ठीक है दोस्तों। तो इनके सभी इंपॉर्टेंट तथ्य हैं यहाँ पे। सुथरादास के बारे में पढ़ते हैं। सुथरादास है, इनका जन्म हुआ है पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी के आसपास। और ये है ना कायस्थ साधु व इलाहाबाद के निवासी थे, कायस्थ साधु है और इलाहाबाद के निवासी है। देखिए दोस्तों ये मलूकदास के शिष्य थे और इन्होंने मलूकदास जी का जीवन परिचय लिखा है मलूक परिचय के नाम से, ठीक है, परिचय के नाम से। और देखिए ये रहा मलूक, बाबा मलूकदास का इन्होंने जीवन परिचय लिखा है। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट तथ्य है, ठीक है। ये बाकी के दो तथ्य इतने इंपॉर्टेंट नहीं है इनके बारे में, सुथरादास जी के बारे में।
गुरु अर्जुन देव के बारे में पढ़ लेते हैं दोस्तों। गुरु अर्जुन देव है ये पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में जन्मे, ठीक है। सिखों के पांचवें गुरु माने जाते हैं, ये सब आप जानते हो। सोलह सौ चार ईस्वी में इन्होंने गुरु ग्रंथ साहब का संकलन किया, ठीक है दोस्तों। गुरु ग्रंथ साहब जिसमें सभी के पद संकलित है, उसका जो संकलन कार्य किया वो किसने किया? गुरु अर्जुन देव ने किया। तो ये तो महत्वपूर्ण हो ही जाते हैं, इनके तो सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और इसमें कितने पद मिलते हैं? छः हज़ार पद मिलते हैं, ठीक है दोस्तों। ये भी आपको पढ़ना है। इनकी रचनाओं के नाम पढ़ लेते हैं जो चर्चित रचनाएं हैं। तो देखिए इनकी चर्चित रचनाएं हैं सुखमनी, बावन अखरी और बारह मासा, ठीक है। तो ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है, आपको तीनों के नाम पढ़ने याद रखने, ठीक है दोस्तों। सोलह सौ छह ईस्वी में जहांगीर के समय गुरु अर्जुन देव को फांसी दे दी गई थी, ठीक है दोस्तों। ये भी आपको याद रखना है कि कब फांसी दी गई, किसने फांसी दी और कौन थे उस टाइम पे वहाँ के शासक, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। तो सोलह सौ छह ईस्वी में जहांगीर के समय में इनको फांसी दे दी गई थी। ये हमारे लास्ट है दोस्तों गुरु गोविंद सिंह, इनके बारे में पढ़ लेते हैं। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना के ननकाना स्थल पर हुआ, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की। कौन से पंथ की दोस्तों? खालसा पंथ की स्थापना की। और कब? सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में, ठीक है। देखिए दोस्तों इनके पांच प्रिय शिष्य है और ये पांच प्रिय शिष्य है ये पंच प्यारे के नाम से जाने जाते हैं। और इन्होंने पांच चीज ग्रहण की थी, कौन कौन सी देख लो, केस, कंगा, कड़ा, कृपाल और कच्छा, ठीक है दोस्तों। ये पांच चीजें इनके शिष्यों ने ग्रहण की, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। और विचित्र नाटक है ना दोस्तों, ये इनकी आत्मकथा है। क्या है? इनकी आत्मकथा है गुरु गोविंद सिंह की, ये आपको याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है। और आप सभी जानते हो कि चंडी चरित्र जो है ये बहुत ही ज़्यादा इनकी प्रसिद्ध है रचना। तो ये जो रचना है ना दोस्तों, ये दुर्गा सप्तशती का अनुवाद है, ठीक है। ये चंडी चरित्र है, ये इन्होंने अनुवाद किया है किसका? दुर्गा सप्तशती का, तो ये आपको याद रखना है। देखिए, और दसम पादशाह ग्रंथ का संपादन इन्होंने किया है। कौन से ग्रंथ का दोस्तों? दसम पादशाह, ठीक है। जीवन भर औरंगजेब की जो धर्मांधता होती है उसका विरोध किया है इन्होंने, हमेशा जीवन पर्यंत विरोध करते रहे उसका, औरंगजेब की धर्मांधता का। और जफरनामा में इन्होंने औरंगजेब के जितने भी काले कारनामे थे ना, सबकी लंबी सूची बना के इन्होंने लिखी है, गिनाई है, मतलब कि किसमें? जफरनामा में। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। और देखिए दोस्तों इनकी मृत्यु कब हो गई? सत्रह सौ अठारह ईस्वी में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये हमने पढ़ ही लिया है कि केस, कंगा, कड़ा, कृपा कृपाल, कच्छा, ये पांच चीज़ों को धारण करते थे। इनके जो पांच प्रिय शिष्य थे पंच प्यारे, वो इन पांच चीज़ों को ग्रहण करते थे, ठीक है। तो मैं समझती हूँ या फिर मैं <laughs> कहूँ कि मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि आपके समझ में आ गई होंगी चीज़ें। कल हम जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं पढ़ेंगे संत काव्य से संबंधित, तो आपको सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी और अच्छे से संत काव्य आपको शुरू से लेके और अब तक समझ में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। और मैं क्या करूँगी, ये वीडियो अपलोड हो जाएगी, इसके बाद जितने भी वीडियो बने ना हमारे संत काव्य के, सबको एक साथ मिला के एक वीडियो डाल दूँगी, ताकि कोई, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने, किसी ने फर्स्ट पार्ट देख लिया, किसी ने दूसरा नहीं देखा, किसी ने कोई नहीं देखा, तो उनकी समस्या दूर हो जाएगी। मैं एक ही में सबको मिला के डाल दूंगी, तो जिसको भी कभी देखना पड़ेगा वो एक को डायरेक्ट चला के देख लो, ठीक है। और जिसको नहीं देखना वो मत देखो, क्योंकि इसमें ऐसा नहीं है कि आपको ये देखना ही है, आपने पिछला देख लिया तो भी, तो ऐसा नहीं है। अगर आपकी इच्छा है तो आप डायरेक्ट देख सकते हो, बाकी आपको पार्ट ढूंढने में दिक्कत नहीं होगी। और पार्ट ढूंढने में तो आपको वैसे भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मैंने सबकी प्लेलिस्ट बना रखी है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्तों। चलो बाय बाय, हम मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।